Hello students, welcome back, welcome to Chemophilous Lorika. जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, वीडियो जो मैं अभी शूट कर रही हूँ, ठीक है, uh, उससे पहले एक चीज़, हाँ, कम्युनिटी पोस्ट आपने देखी? अगर नहीं देखी तो पहले जाओ देखो पॉज करके, उसके बाद उसकी आगे की कहानी यहाँ से सुन लो। क्यों एक्चुअली हुआ क्या कि वीडियो थोड़ी सी डिले हो गई लास्ट वीक, आपकी जो फ्राइडे को निकलती है ना क्लास प्लस वन की, वो भी डिले हो गई लैपी में कुछ प्रॉब्लम के कारण, सॉफ्टवेयर की दिक्कत के कारण। ये भी वीडियो मैं शूट कर रही हूँ, मुझे नहीं पता कब निकलेगी, बट येस शूट करके रख ले रही हूँ। तो हुआ ऐसा कि हम लैपटॉप लेके गए, बेचारा बीमार हो गया था, इलाज कराने गए उसका। तो इलाज कराने गए तो सामने डॉक्टर ने कहा कि नहीं हो जाएगा ठीक, सैटरडे तक हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, रैम में आपकी जो दिक्कत है सेट हो जाएगा। ठीक है जी, चलो सेट हो जाएगा सैटरडे तक, संडे कर लेंगे। चलो संडे ऑब्वियसली बात है, सोचा कि नहीं हो जाएगा, टाइमली निकल जाएगा। अब अभी तक नहीं पता कि होगा कि नहीं होगा, तो इसलिए बार बार ही आना जाना, कभी इंजेक्शन लगवाया हमने, कभी दवाई <laughs> दिलवाई, बट अभी तक लैपी सही नहीं हुआ है। एंड uh, अब रियलाइज़ होता है कि वाह यार, लैपटॉप का कितना सुकून था, एक बार ही ख़राब हुआ तो उसके पीछे इतनी टेंशन है कि सारे शूट्स जितने किए हुए हैं सब रुक गए लाइन से, है ना। आप एडिटिंग में आपको टाइम लगता है, अब सारी वीडियो एक साथ तो अचानक से एडिट नहीं होंगी, सो कोई बात नहीं, होता है ऐसा, ऐसा चला रहता है, है ना। तो ओके, सॉल्यूशंस का हमारा चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, तो आज हम क्विकली रिवाइज करेंगे सॉल्यूशंस का पूरा chapter in a very short span of time, ठीक है। uh, वैसे चैप्टर ये बड़ा है सॉल्यूशन, बट हम हमने इसमें न्यूमेरिकल्स की प्रैक्टिस काफ़ी की है, बहुत कुछ और सारी चीज़ें थी जो हमने किया है। तो अब बिना किसी देरी के शुरू करते हैं और चैप्टर फटाफट से रिवाइज करते हैं, जो कि आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा, फॉर स्पेशली उन बच्चों के लिए जो बोर्ड की तैयारी कर रहे हैं या किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि पूरा चैप्टर, सारा कंटेंट अचानक से रिवाइज करना कम टाइम में, वो अपने आप में एक बहुत बड़ी चीज़ है, है ना। चैप्टर्स तो सारे रिवाइज करने ही होते हैं, बट एक टाइम की शॉर्टेज होती है, तो वो आपकी कमी या वो कह सकते हो वो जो आपकी प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करने के लिए मैं लेके आ गई हूँ क्विक रिविजन वीडियो सॉल्यूशन की। चलिए जी शुरू करते हैं। सॉल्यूशन पहली बात है, वर्ड आपको पता है, मिक्सचर है, होमोजेनियस मिक्सचर किसका, सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट का, ठीक है। मेनली हम सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट के लिए कहते हैं। सॉल्वेंट जिसमें कि वो पार्ट है सॉल्यूशन का जो ज़्यादा अमाउंट में प्रेजेंट होता है, सॉल्यूट कम अमाउंट में प्रेजेंट होता है। बड़ी सिंपल सी चीज़ है, मैं उन चीज़ों पे ज़्यादा जोर नहीं दूंगी जो बहुत सिंपल है, because मैं मान के चल रही हूँ कि आपने पूरा चैप्टर तसल्ली से पढ़ा हुआ है ऑलरेडी, ठीक है। देखो quick revision is for that thing कि आप एक बारी क्विक रिवीजन है, री का मतलब दोबारा से उसको आपने पढ़ना है एक बारी, ठीक है। ऐसा ना हो कि कभी पढ़ा ही नहीं है तब समझने में ऑब्वियसली बात है दिक्कत होगी, तो इसलिए फटाफट से रिवाइज कीजिएगा। सॉल्यूट जो कि आपका कम अमाउंट में प्रेजेंट होता है, सॉल्वेंट जो कि आपका ज्यादा अमाउंट में प्रेजेंट होता है। फिर बात आती है अगर आपका सॉल्यूशन पानी में बना है तो एक्वस सॉल्यूशन, और अगर किसी और सॉल्वेंट में तो नॉन एक्वस सॉल्यूशन। फिर जो मेन चीज है that is type of solution. हम मेनली क्या सोचते हैं कि सॉल्यूशन uh, मतलब कि लिक्विड ही सॉल्वेंट होगा, बट ऐसा नहीं होता है। आप ये देख रहे हो यहाँ पे टेबल, इसमें आपका solute, solvent, type of solution और एग्जाम्पल है। ये टेबल बहुत अच्छे से कर लेना, ठीक है, बहुत अच्छे से मतलब बहुत अच्छे से।
कि सॉलिड और सॉलिड दोनों चीज का मिक्सचर जो है उसे भी, कि आपका सॉल्यूट भी सॉलिड है और सॉल्वेंट भी सॉलिड है, वो आप क्या, वो आपका क्या कहलाएगा, सॉलिड एंड सॉलिड। इसी तरह से हर केस में तीन आपके टाइप्स हैं, solid solutions, liquid solutions and gaseous solution, ठीक है। तो डिपेंड सिर्फ क्या कर रहा है कि आपका सॉल्यूट और सॉल्वेंट चेंज हो रहा है। इसके एग्जाम्पल, दोनों चीज सॉलिड है, alloy, liquid and solid, hydrated salt, पानी या मॉइस्चर पड़ा होता है ना उसमें थोड़ा सा, that's why. Gas in solid, किसी सॉलिड में गैस अगर आपकी ट्रैप हो गई है, जैसे कि, अ, गैसेस डिसॉल्व हो जात, अ, ट्रैप हो जाती है मिनरल्स के बीच में। फिर आया लिक्विड सॉल्यूशन, ये वो वाला है जो आप, अ, नॉर्मली समझते हो कि हाँ सॉल्वेंट जहाँ पे लिक्विड है, तो सॉलिड इन लिक्विड कोई सा भी आप ले लो, सॉल्ट सॉल्यूशन, सु-, अ, शुगर सॉल्यूशन, कोई भी ले सकते हो। लिक्विड इन लिक्विड यानी दो लिक्विड्स को जब आप मिला दोगे, ethanol in water, then gas in liquid, cold drink आपकी, एरेटेड ड्रिंक। उसके बाद solid in gas, solid in gas का मतलब कि आपके जैसे आयोडीन वेपर्स हैं, एयर में आयोडीन के वेपर्स, आयोडीन आपका सॉलिड की फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, ठीक है, बट वेपर फॉर्म में कन्वर्ट हुआ है, लेकिन हम कहेंगे तो यही ना कि आपका जो सॉल्यूट था वो आपका आयोडीन सॉलिड फॉर्म में था। अच्छा, liquid in gas, liquid in gas मतलब ह्यूमिडिटी इन एयर, ठीक है जी। फिर आपका गैस इन गैस, एयर का मिक्सचर, काफी सारी गैसेस उसमें ऑलरेडी मिक्सड हैं। तो ये हुए आपके सारे टाइप्स ऑफ सॉल्यूशन। अब उसके बाद कंसंट्रेशन को हम कैसे एक्सप्रेस करते हैं, ये पार्ट आपने, अ, some basic concepts of chemistry में भी सीखा हुआ है, चैनल पे उसकी वीडियो आपको ऑलरेडी मिल जाएगी, पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी इनफैक्ट, क्योंकि वहां पे कंसंट्रेशन को अच्छे से कैसे हम एक्सप्रेस करते हैं वो सारी चीजें मैंने सिखाई हुई हैं अलॉन्ग विद द न्यूमेरिकल्स। तो बेस एक्चुअली वहीं से था। कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन मतलब कि कितना अमाउंट जो आपने लिया है सॉल्यूट का वो डिसॉल्व है किसी पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट में, उसे हम कहते हैं कि कंसंट्रेशन क्या है सॉल्यूशन की। फिर आपके अलग-अलग तरीके से जैसे परसेंटेज, परसेंटेज में percentage by mass, percentage by volume. Mass percent में क्या है, मास परसेंट में जिस भी कंपोनेंट को या सॉल्यूट को आप स्टडी कर रहे हो, mass of that component in solution divide में आपका ऑब्वियसली टोटल मास आएगा, इंटू हंड्रेड। परसेंटेज की बात करें तो इंटू हंड्रेड ही आएगा। अगर वॉल्यूम की बात करें, वॉल्यूम एंड वॉल्यूम, तो दोनों चीज की आप वॉल्यूम ले लोगे, उस कंपोनेंट की भी और टोटल वॉल्यूम, ठीक। उसके बाद एक आपका आता है मास बाय वॉल्यूम, सबसे ज्यादा यही यूज होता है मास बाय वॉल्यूम, कि मास ऑफ कंपोनेंट या मास ऑफ सॉल्यूट जो भी है सॉल्यूशन में divide by total volume of solution in millilitre into hundred, ठीक है, ये मिलीलीटर में है, ये याद रखना। फिर आया स्ट्रेंथ, कि, अ, उस सॉल्यूशन की स्ट्रेंथ कितनी है, मतलब कितना मास ऑफ सॉल्यूट ग्राम्स में डिसॉल्व है in some amount of, uh, solution, उसकी वॉल्यूम लेनी है आपने इन लीटर्स। अब यहाँ पे ग्राम पर लीटर है तो यूनिट सबकी याद रखनी है, ग्राम पर लीटर या ग्राम पर डेसीमीटर क्यूब, ठीक। तो इसको आपने डिफाइन करो चाहे ना करो, बट ये फॉर्मूला याद रहेगा तो डिफाइन जरूर कर पाओगे, ठीक है जी। फिर है मोलैरिटी, जो बहुत बार पढ़ चुके हो आप, some basic concepts of chemistry, chemistry में मैंने बहुत डिटेल में कराया है। Molarity, number of moles of solute dissolved in volume, some amount of volume of solution in liters, number of moles को जब आप ओपन करेंगे, given mass divide by molecular mass, किसका, सॉल्यूट का, इनटू थाउजेंड ऊपर चला जाएगा, डिवाइड में volume of solution in millilitre. ये थाउजेंड आपका इसीलिए क्योंकि आपका अगर वॉल्यूम आप, अ, नीचे वैल्यू जो ले रहे हो मिलीलीटर में ले रहे हो तो, ठीक है जी। अच्छा, स्ट्रेंथ को आपने अगर कोरिलेट करना है मोलैरिटी से, तो ये strength in gram per litre, right, divide by molar mass. अगर आप ध्यान से देखो ये ग्राम पर लीटर है, यूनिट आपकी मोलैरिटी की क्या होती है, मोल पर लीटर। तो आपका जो ग्राम है ना, मास ऑफ सॉल्यूट है, उसको आप अगर मोल में कन्वर्ट कर देते हैं तो मोलैरिटी बन जाएगी, राइट। तो इसीलिए हमने यहाँ सिर्फ क्या किया, मोलर मास ऑफ सॉल्यूट को हमने उस वैल्यू से डिवाइड कर दिया है स्ट्रेंथ को, तो आपकी आ जाएगी मोलैरिटी। फिर आया फॉर्मेलिटी। फॉर्मेलिटी के लिए मैं कुछ नहीं पढ़ाती। <laughs> Formality actually jokes apart, formality word जो है, जब भी मैं इसको पढ़ती हूँ मुझे फॉर्मेलिटी इंग्लिश वाला याद आ जाता है। तो फॉर्मेलिटी वर्ड बेटा मैं पहले भी बता चुकी हूँ, आयनिक कंपाउंड के लिए यूज होता है। बाकी it is just exactly the molarity, कुछ नहीं है। बस बात यह है कि आयंस के लिए हम कह देते हैं फॉर्मूला आयंस, है ना, वर्ड फॉर्मूला, फॉर्मेलिटी, ये चीज यूज हो रही है और उसके अलावा कोई चेंज नहीं है। जैसे आपने एग्जैक्टली मोलैरिटी कैलकुलेट किया था वैसे ही आपकी फॉर्मेलिटी कैलकुलेट होगी, ठीक है। तो किसी भी तरह की आपने फॉर्मेलिटी नहीं करनी है। और अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप नीचे कहीं डाउट्स हैं कुछ है तो आप comment section में बता सकते हैं, ठीक है जी। Then normality, number of gram equivalents of solute dissolve in volume of solution in litre. क्या चेंज किया हमने, नंबर ऑफ मोल्स की जगह नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट्स किया है। डिवाइड में वही है, volume of solution in litres. Gram equivalents कैसे निकलेंगे, given mass divide by equivalent mass, ठीक है। अब इक्विवेलेंट मास कैसे, बाकी का फॉर्मूला आपका सेम ही है मोलैरिटी जैसा ही, ठीक है। क्विकली मैं रिवाइज करा रही हूँ क्योंकि ये वीडियो क्विक रिविजन की है, डिटेल्ड की नहीं। ओके जी, अब बारी आई कि आपने इसी तरह से नॉर्मेलिटी को भी कोरिलेट कर सकते हो जैसे हमने मोलैरिटी को कोरिलेट किया, स्ट्रेंथ डिवाइड में इक्विवेलेंट मास। तो मेन चीज है कि इक्विवेलेंट मास कैसे निकालना है, किसी एलिमेंट का इक्विवेलेंट मास कैसे निकलेगा। एलिमेंट है तो उसका एटॉमिक मास लिया, डिवाइड में उसकी क्या आ जाएगी वैलेंसी, ठीक है, जो भी आपकी होती है प्लस वन प्लस टू जो भी है वट एवर। इक्विवेलेंट मास किसी एसिड का, molecular mass divide by molecular mass acid का डिवाइड बाय बेसिसिटी। मैं पहले भी बता चुकी हूँ एसिड की बेसिसिटी होती है, बेस की एसिडिटी, ठीक है। Number of displaceable OH ions and number of displaceable H plus ions, तो वही आपकी एसिडिटी और बेसिसिटी है। तो ये देखो लिखा भी मैंने हुआ है, ठीक है। ये सारा जो कॉन्सेप्ट है ये बेसिक कॉन्सेप्ट्स ऑफ केमिस्ट्री में भी था, तो ये आप एक, एक तरह से कह सकते हो कि आप सेकेंड टाइम पढ़ रहे हो। उसके बाद equivalent mass of base, base के लिए आपका फॉर्मूला बस यही चेंज हो जाएगा, molecular mass of base divide by acidity of base. अब बारी आई कि अगर आपका एसिड बेस की जगह सपोज करो कोई सॉल्ट है, सॉल्ट है या आपका कोई आयन है, तो सॉल्ट है तो जाहिर सी बात है उसका मॉलिक्यूलर मास डिवाइड में सॉल्ट में टोटल पॉजिटिव वैलेंसी, ये ध्यान देना, ये बच्चे गलती करते हैं। टोटल पॉजिटिव वैलेंसी का मतलब टोटल कितने पॉजिटिव कैटायंस होंगे उसके हिसाब से टोटल चार्ज। जैसे Na2CO3 है, सोडियम कार्बोनेट, तो बच्चे यहाँ पे सीधे सोचते हैं सोडियम है प्लस वन, खाली एक ही है, आप खाली यहाँ पे वन से डिवाइड कर दोगे। No, it is wrong. Na2 है यानी दो सोडियम के कैटायन है, तो टोटल पॉजिटिव वैलेंसी या टोटल पॉजिटिव चार्ज टू आ जाएगा, तो यहाँ डिवाइड बाय टू होगा, ठीक है। अच्छा, उसके बाद आयन, आयन का तो सीधी सी बात है, फॉर्मूला मास लिया उसका, इसका मोलर मास निकल दिया, हम बोलते हैं फॉर्मूला मास। फॉर्मूला मास लिया divide by charge on ion, चाहे वो कुछ भी है। नेगेटिव पॉजिटिव का हमने कंसीडर नहीं करना, जस्ट वैल्यू लेनी है, माइनस टू है प्लस टू है जो भी है, तो आपने टू वैल्यू लेनी है, दैट इज ओके।
उसके बाद है oxidising agent and reducing agent. इसमें भी मॉलिक्यूलर मास लिया, एटॉमिक मास लिया, क्योंकि दोनों में से कुछ भी हो सकता है। डिवाइड में आपका आ जाएगा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन लॉस्ट या गेन्ड, जो भी आपका हो रहा है, क्योंकि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट रिड्यूसिंग एजेंट में इलेक्ट्रॉन्स के लॉस और गेन का ही रोल है, ठीक है। फिर बारी आई रिलेशनशिप की। कैसा रिलेशनशिप? नॉर्मेलिटी और मोलैरिटी का, ठीक है। देखते हैं क्या रिलेशन इनके बीच में। Normality is equal to molarity into something some value. वो सम वैल्यू क्या है? Molecular mass divide by equivalent mass, ठीक है। इसको हम कई जगह बुक में एन से डिनोट करते हैं। अच्छा जी, डायरेक्टली अगर आपको एसिड या बेस के लिए कैलकुलेट करना है तो normality is equal to molarity into basicity and ऐसे ही बेस की मोलैरिटी इंटू एसिडिटी। तो ये आपने थोड़ा सा याद रखना है, ठीक। उसके बाद ये हो हमारी हमारी सारी चीज हो गई कि हम कंसंट्रेशन को कैसे एक्सप्रेस कर रहे हैं अलग अलग फॉर्म्स में। उसी कड़ी में आपके कुछ और हैं, जैसे मोलैरिटी और नॉर्मेलिटी किया तो मोलैलिटी, इसमें क्या फर्क था? Number of moles of solute, ये तो सेम रहेगा, डिवाइड में mass of solvent in KG, बस इतना सा फर्क है। तो यहाँ आपका मास ऑफ सॉल्वेंट आएगा इन ग्राम, तभी ऊपर थाउजेंड है, तो बाकी आपका फॉर्मूला ऑलमोस्ट सेम है। Mole fraction, number of moles के टर्म्स में हिस्सा निकालना है, फ्रैक्शन का मतलब यही है। मोल फ्रैक्शन सॉल्वेंट के लिए हम one word one number use करते हैं तो एक्स वन, सॉल्यूट के लिए एक्स टू, जिसका आपने निकालना है उसके नंबर ऑफ मोल्स ऊपर, डिवाइड में total number of moles. Got it? Solvent and solute दोनों के लिए। दूसरी बात यह है कि ये डायमेंशनलेस क्वांटिटी है, आप देख सकते हैं। और सेम इसी दोनों का जो आपका सॉल्यूट सॉल्वेंट जो भी है, दोनों के मोल फ्रैक्शन का सम हमेशा यूनिटी होगा, ठीक है। यूनिटी होगा इसका मतलब वन होगा। जैसा आपका मोल फ्रैक्शन है वैसे ही आपका होता है मास फ्रैक्शन, ठीक है। ये देखिए मास फ्रैक्शन में भी सेम वही चीज है, जिस कंपोनेंट का आपको निकालना है उसका मास ऊपर, डिवाइड में टोटल मास, ठीक है। ए बी किसी के लिए भी आपको निकालना है। तो ये आपके हो गए। <clears throat> एक और रह गया, sorry, parts per million. Parts per million जो बहुत ही ज्यादा डाइल्यूट सॉल्यूशन होते हैं ना, उनके लिए होता है कि आपने कैसे कैलकुलेट करना है, उस सॉल्यूट का, उस कंपोनेंट का मास लिया, डिवाइड में पूरे सॉल्यूशन का मास लिया, ठीक है, पार्ट्स पर मिलियन पूरे सॉल्यूशन का मास लिया एंड मिलियन के लिए into ten raised power six कर दिया। तो ये आपकी हो गई सारी की सारी, आ, कहना चाहिए कि कंसंट्रेशन को आप कैसे एक्सप्रेस कर सकते हो अलग अलग वेज या तरीके। इनमें मोलैलिटी और मोल फ्रैक्शन, मास फ्रैक्शन, इनको ज़्यादा प्रेफर किया जाता है क्योंकि इसमें वॉल्यूम इन्वॉल्व नहीं है कहीं भी and volume with temperature change हो जाता है। बाकी इनमें जो वैल्यूज हैं मास एंड ऑल है वो सब कभी भी चेंज नहीं होते इस वजह से, ठीक है। तो इन कंपैरिजन टू अदर्स हम प्रेफर करते हैं molality, mole fraction and mass fraction. Got it? फिर कंसंट्रेशन एक्सप्रेस करने के बाद एक और रिलेशन था, याद आया मुझे, N one V one is equal to N two V two, वो भी आपका सेम उन्हीं से रिलेटेड है जो हमने some basic concepts of chemistry में भी किया हुआ है, उसके न्यूमेरिकल्स भी किए हुए हैं। उसके बाद बेटा ये अगला टॉपिक था solutions of solids in liquids, CBSE में इंक्लूड नहीं हुआ था बट मैंने इसको डिटेल में कराया है। डिसोल्यूशन क्या होता है, किसी चीज़ का डिसॉल्व होना, क्रिस्टल का बनना। तो इक्विलिब्रियम कब आएगा, जब rate of dissolution is equal to rate of crystallization. जैसे कि आप एक टाइम के बाद अगर चीनी घोलते जा रहे हो वो घुलना बंद हो जाएगी, सैचुरेटेड सॉल्यूशन क्रिएट हो जाएगा, बन जाएगा, ठीक है। उस सॉल्यूशन को क्या कहते हैं, सैचुरेटेड सॉल्यूशन। और वो स्टेट आपकी सॉल्युबिलिटी कहलाती है, मतलब मैक्सिमम अमाउंट किसी सॉलिड का ग्राम्स का जब आपका डिसॉल्व हो गया है किसी पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट में कि आपका सैचुरेटेड सॉल्यूशन बन जाए, उसे हम क्या कहते हैं, सॉल्युबिलिटी। तो ये पूरा जो कॉन्सेप्ट था ये मैंने एक्सप्लेन इसलिए किया था ताकि आपको डिटेल में बाकी सारे कॉन्सेप्ट समझ में आ सकें। उसके रिगार्डिंग आप देख सकते हो फैक्टर्स अफेक्टिंग थे कि नेचर ऑफ सॉल्यूट और सॉल्वेंट का कैसा नेचर है, ठीक है, सॉल्यूट घुलने वाला है कि नहीं है, सॉल्वेंट कैसा है, लाइक डिजॉल्व लाइक का कॉन्सेप्ट हमने बताया कि पोलर सॉल्वेंट है तो उसमें पोलर सॉल्यूट घुलेगा, नॉन पोलर है तो नॉन पोलर, तो ये चीज़ हमने किया था। आयनिक कंपाउंड्स आपके पोलर सॉल्वेंट्स में घुलते हैं, कोवेलेंट कंपाउंड्स आपके नॉन पोलर सॉल्वेंट यानी कि जैसे बेंजीन, ईथर, इसमें ज़्यादा डिजॉल्व होते हैं। तो ये सारी चीज़ हमने पढ़ी थी, ठीक है। फिर मैंने कहा था कि एक सब्सटेंस कब डिजॉल्व होगा, जब हाइड्रेशन एनर्जी ज़्यादा है in comparison to lattice energy. तो ये कॉन्सेप्ट भी मैंने डिटेल में एक्सप्लेन किया था। हाइड्रेशन एनर्जी होती है अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज और लैटिस एनर्जी होती है अमाउंट ऑफ एनर्जी एब्जॉर्ब, जितनी एनर्जी चाहिए। तो किसी भी कॉन्सेप्ट में जब एनर्जी रिलीज ज़्यादा होती है वो इजिली होता है, है ना, वो फेवरेबल होता है कहना चाहिए। फिर हमने इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर किया जिसमें कि सॉल्युबिलिटी कर्व्स आए थे अलग अलग तरह के। तो कुछ आपके ऐसे थे सॉल्युबिलिटी कर्व्स जिनके कॉन्टिन्यूसली इंक्रीज होते हैं टेम्परेचर के साथ, कुछ के डिक्रीज होते हैं, कुछ के आपके टुकड़ों में आते हैं। तो ये चीज़ें हमने करी थी। उसमें एक चीज़ बस याद रखना लास्ट में, ट्रांजिशन टेम्परेचर, जो कि इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट तो बाकी भी है but still temperature at which one form of substance changes into another. किसी एक फॉर्म को जो आप स्टडी कर रहे हो वो अचानक चेंज हो जाएगा दूसरे में, वो टेम्परेचर आपका होता है ट्रांजिशन टेम्परेचर। वर्ड ही ट्रांजिशन बता रहा है, चेंज होगा। जैसे ये Na2SO4 10H2O, Na2SO4, दो अलग अलग फॉर्म्स है ना, ये आपस में कन्वर्ट हो जाएंगी। किस कब, जब ये इतने डिग्री टेम्परेचर पे हीट किया जाएगा तो। फिर आपका अगला कॉन्सेप्ट था soluble solution of gases and solids, जिसमें आपका आएगा आगे हेनरी लॉ। ये भी सेम वैसे ही है, अगर आप किसी गैस को डिसॉल्व करना चाह रहे हो किसी लिक्विड में, सेम उसी पैटर्न पे सॉल्युबिलिटी ऑफ गैस है इन अ लिक्विड, ठीक है। बस हम इसको एक्सप्रेस कैसे करते हैं, मोलैरिटी या मोल फ्रैक्शन की टर्म्स में या एब्जॉर्प्शन कोएफिशिएंट की टर्म में। ये भी नेचर ऑफ गैस और सॉल्वेंट पे डिपेंड करेगा कि गैस कैसी है, डिसॉल्व होना भी चाह रही है कि नहीं होना चाह रही, घुलना मिलना चाह भी रही है कि नहीं चाह रही है, ठीक है। जैसे आप देख सकते हो ये वाली गैसेज आपकी मोर सॉल्युबल है इथाइल अल्कोहल में, लेकिन आपकी एच टू एस या अमोनिया ये वाटर में ज़्यादा, क्यों? ताकि आपकी जो केमिकल सेलेक्टिविटी है या बॉन्डिंग है सॉल्वेंट के साथ उस पर डिपेंड करेगा, ठीक है जी। फिर इसी तरह जैसे आपके फैक्टर्स हमने किए, यहाँ पे भी टेम्परेचर का फैक्टर है जिसमें कि ली शैटलियर प्रिंसिपल आ जाता है, ठीक है, effect of temperature, Le Chatelier principle. तो इसमें आप क्या याद कर सकते हो कि exothermic reactions favoured by low temperature और एंडोथर्मिक बाय हाई टेम्परेचर। इसका क्रक्स है पूरी चीज का कि आपका वो रिएक्शंस जो कि एक्सोथर्मिक हैं जिनमें हीट एनर्जी रिलीज होती है वो फेवरेबल होती है लो टेम्परेचर पे और एंडोथर्मिक वाली हाई टेम्परेचर पे। तो ये हमने किया था डिटेल में इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर, ठीक। उसके बाद उसके बाद, उसके बाद यस, जो मेन पार्ट है that is Henry law. Henry law में आपका क्या था, इफेक्ट ऑफ प्रेशर हमने डिस्कस किया कि जब आप प्रेशर बढ़ा रहे हो किसी गैस का above the solution, solution solubility increase हो जाती है। ये देखिए, ये आपका सॉल्यूशन फेज है, ये आपका ऊपर वाला गैशियस फेज है। तो जब आपने ऊपर से पिस्टन प्रेस किया, ये आप देख सकते हो सॉल्युबिलिटी इंक्रीज हो जाएगी उस चीज की, उन वेपर्स की जो अबव द सॉल्यूशन है। तो हेनरी लॉ हमारा पूरा इसी पे बेस्ड है, ठीक। Effect of pressure on solubility of gas इस पे बेस्ड है, जिसका रिलेशन आपने ये किया था M is equal to K P, right. K आपका किस पे डिपेंड करता है वो ध्यान रखो, नेचर ऑफ गैस पे, नेचर ऑफ सॉल्वेंट पे, टेम्परेचर पे। तीन चीज पे डिपेंड करता है कि गैस कैसी है, सॉल्वेंट कैसा है और टेम्परेचर कितना है। तो ये चीज, तीन चीज आपको ध्यान रखनी है। क्या कहता है हमारा हेनरी लॉ? हमारा, अ, हेनरी लॉ ये बताता है कि कितने मास ऑफ गैस डिसॉल्व हो रहा है किसी पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ लिक्विड में, उसकी वॉल्यूम अगर हम कंसीडर करेंगे, बट एट कांस्टेंट टेम्परेचर, ठीक है। ये किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, उस गैस के प्रेशर के, ठीक। तो ये रिलेशन आप याद रखेंगे तो आसान रहेगा। उसके अलावा आप ये याद कर सकते हैं सॉल्युबिलिटी ऑफ गैस हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं, at a particular temperature that is directly proportional to pressure of gas in equilibrium with liquid at that same temperature, ठीक है। तो हेनरी लॉ बहुत अच्छे से मैंने कहा था डिटेल में करना, डिटेल में समझ में आना चाहिए। उसके अलावा एक और लॉ आया था आपका Dalton's law. Dalton's law of partial pressure आपने अगर किया होगा, इसको और हेनरी लॉ को कोरिलेट किया गया, ठीक है। ये देखिए solution in terms of mole fraction जब आप लिखते हो तो Henry's law X A, A हमने कोई कंपोनेंट ले लिया है, ठीक है, कोई एक गैस ले ली है, that is equal to K dash P A. K dash हमने क्या लिया है, कांस्टेंट है, प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट। तो ये रिलेशन आपका निकल के आया जिसको आप हम कहते हैं most commonly used form of Henry law. तो आपने याद क्या करना है, पार्शियल प्रेशर ऑफ गैस, ये चीज याद करनी है, मेन चीज, partial pressure of gas in vapour phase में, वेपर फेज में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, मोल फ्रैक्शन ऑफ उस गैस के इन द सॉल्यूशन, ठीक है। जब आप डायरेक्टली प्रोपोर्शनल चीज हटाओगे तो आप इक्वल कोई कांस्टेंट वैल्यू लगाते हैं, वो कांस्टेंट वैल्यू क्या है, हेनरी कांस्टेंट, ठीक है। तो हेनरी कांस्टेंट की जाहिर सी बात है यूनिट्स क्या होंगी, एटमॉस्फेयर या बार। इसके बाद हमने हेनरी कांस्टेंट के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट किए थे कि Henry constant function of nature of gas है, ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। जब के एच की वैल्यू ज्यादा होगी, के एच की वैल्यू ज्यादा होगी तो सॉल्युबिलिटी कम होगी। आप, आपने रिलेशन देखा ना, pressure is equal to K H into mole fraction, तो यानी के एच अगर ज्यादा है तो मोल फ्रैक्शन कम आया, मोल फ्रैक्शन कम आया मतलब lower is the solubility, got it. अब value of K H with temperature increase करती है, ये आपने याद रखना है। Increases with increase of temperature मतलब सॉल्युबिलिटी डिक्रीज करेगी विद इंक्रीज ऑफ टेम्परेचर। ये वैसे भी नॉर्मल सी बात है, जैसे जैसे आप टेम्परेचर बढ़ाते जाओगे मॉलिक्यूल्स दूर जाएंगे, वो सॉल्युबल नहीं होंगे उस उतने से सॉल्वेंट में, है ना, मॉलिक्यूल्स ज्यादा दूर जाएंगे जैसे आप टेम्परेचर इंक्रीज करोगे, ठीक है जी। उसके बाद बात आई यस, ये चीज़ याद रखना कि एक्वेटिक स्पीशीज जो हैं वो ज़्यादा कंफर्टेबल होती हैं ठंडे पानी में, क्यों? क्योंकि उसमें ऑक्सीजन गैस ज़्यादा डिजॉल्व होती है। फिर हमने हेनरीज लॉ की एप्लीकेशन की कि जो आप कोल्ड ड्रिंक्स पीते हो वहाँ भी हेनरी लॉ अप्लाई हो रहा है। डीप सी डाइविंग में, डीप सी डाइविंग का मतलब क्या है, जो डीप सी डाइवर्स होते हैं ना वो सिलेंडर्स लेके जाते हैं ना अंदर, उनमें एक्चुअली अगर आपने कभी नोट किया हो एक डिजीज डेवलप हो जाता है। वो डिजीज क्या है, डीकम्प्रेशन सिकनेस या बेंड्स। होता क्या है, एक्चुअली बबल्स क्रिएट होते हैं जो कि नर्व इंपल्स को इफेक्ट करते हैं, ठीक। बबल्स क्यों डिफेक्ट होते हैं, क्योंकि अंदर जाते हैं वो और जैसे ही बाहर आते हैं तो कुछ बबल्स बनते हैं गैसेस के, और वो किस चीज़ के हैं, अगर आपने ध्यान से लेक्चर पढ़ा हो तो मैंने आपको बताया था नाइट्रोजन ऑक्सीजन दोनों ही डिजॉल्व होता है ब्लड में और पूरे सारे फ्लूइड्स में, बॉडी के फ्लूइड्स में। ऑक्सीजन तो यूज़ अप हो जाती है लेकिन नाइट्रोजन यूज़ अप नहीं होती है हमारी बॉडी में, तो वो बबल्स की फॉर्म में जब डाइवर बाहर आता है तब आते हैं, तो उसकी वजह से एक डिजीज़ बनता है या क्रिएट होता है बॉडी में, बेंड्स या डीकम्प्रेशन सिकनेस कहते हैं हम जिसे। एंड इसलिए वो डिजीज़ आपका ना हो उसके लिए क्या किया जाता है, सिलेंडर्स में जो डाइवर्स के सिलेंडर है उसको थोड़ा सा डाइल्यूट कर दिया जाता है along with the use of helium, ठीक। तो ये एक था आपका जो फंक्शन ऑफ लंग्स है, नॉर्मल डेली का रेस्पिरेशन का प्रोसेस, वहां पे भी हेनरी लॉ यूज होता है। High pressure to low pressure oxygen जा रही है, ठीक है, ट्रांसफर हो रही है। जो आपके क्लाइंबर्स हाई एल्टीट्यूड पे हैं वहाँ यूज होता है। उनके बीच में भी एक डिजीज होता है एनॉक्सिया, मतलब उनका जो ब्रेन है थोड़ा स्लो वर्क करता है। रीजन क्या है कि ऑक्सीजन उतनी मिलती नहीं है उनको, दैट्स वाई. तो वहाँ पे भी हेनरीज लॉ का रोल है। फिर हमने डिटेल में न्यूमेरिकल्स किए थे एंड आफ्टर दैट आपका जो नेक्स्ट आया था that is solution of solids in solids, यानी सॉलिड सॉल्यूशन, ठीक है, कि दोनों चीज सॉलिड हैं। तो एक मैंने कहा था सब्सटीट्यूशनल सॉलिड सॉल्यूशन, जिसमें कि हमने क्या कहा था एलॉयज, ब्रास, ब्रॉन्ज, इस तरह के, जहां पे आपने जो सिमिलर से मेटल्स हैं उनका साथ में यूज करते हुए क्या बनाया है, सॉल्यूशन uh, बनाया है, सॉलिड सॉल्यूशन। सब्सटीट्यूशन का मतलब क्या है कि वो उसकी जगह पे आ सके, सब्सटीट्यूट की तरह काम कर सके। दूसरा क्या था, इंटरस्टिशियल, मतलब बीच में अगर कहीं गैप है वहां पे आपके छोटे छोटे एलिमेंट्स चले जाएंगे, छोटे छोटे मेटल्स चले जाएंगे। तो ये दो टाइप्स हमने किए। इसमें आपका सेकंड वाले में एग्जांपल आएगा कार्बाइड्स, ठीक है, टंगस्टन कार्बाइड। कार्बन बहुत छोटा एलिमेंट है तो वो कहीं भी बीच में फिट हो जाएगा, ठीक, बीच में कहीं भी घुस घुस जाएगा एंड जो आपका वो कार्बाइड बनेगा वो बहुत स्ट्रांग बनेगा एंड कई जगह यूज होता है। सो, उसके बाद जैसे स्टील है, कार्बाइड ऑफ आयरन, ठीक। फिर हमारा जो पूरा कॉन्सेप्ट था, अगला कॉन्सेप्ट वो वेपर प्रेशर और रॉयल्स लॉ पे बेस्ड था। मैंने कहा था ना पहला आपका लॉ था हेनरीज लॉ जो इंपॉर्टेंट था, then Raoult's law. Vapour pressure क्या है, नाम से पता लग रहा है कि अगर आप किसी सॉल्यूशन को हीट करते हो उसमें से धीरे धीरे कुछ टाइम बाद वेपर्स बनने लग जाएंगे, ऊपर आपके उस कंटेनर में वेपर्स इकट्ठे होंगे, कुछ और टाइम बीतेगा तो वही वेपर्स ठंडे होके वापस सॉल्यूशन में आ जाएंगे। तो क्या चीज़ है वो, rate of evaporation is equal to rate of condensation, जो हम पढ़ते आए हैं आज तक इतने सालों तक, राइट। इक्विलिब्रियम, वेपर प्रेशर, जो प्रेशर एग्जर्ट हो बाय द वेपर्स, कौन से वेपर्स, जो कि इक्विलिब्रियम में है विद द लिक्विड या सॉल्यूशन, लेकिन एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे। फिर फैक्टर्स अफेक्टिंग वेपर प्रेशर क्या होगा, जाहिर सी बात है नेचर ऑफ लिक्विड, कि लिक्विड आपका इजीली इवेपोरेट होता है कि नहीं होता, ज्यादा इवेपोरेट होगा तो ज्यादा वेपर प्रेशर। फिर आपका टेम्परेचर, ज्यादा टेम्परेचर होगा तो जाहिर सी बात है वेपर प्रेशर भी ज्यादा होगा, आसानी से उसके वेपर्स बन जाएंगे जो भी आप कंटेंट ले रहे हो नीचे उसका, ठीक है, जो बीकर में आपने कंटेंट लिया सॉल्यूशन में, अगर उसके आसानी से वेपर्स टेम्परेचर आप ज़्यादा देते जाओगे तो उसके वेपर्स बनते जाएंगे। फिर आपका आया effect of temperature on vapour pressure. ये एक क्लॉजियस क्लैप्रॉन इक्वेशन है। क्लॉजियस क्लैप्रॉन इक्वेशन की डिटेल आपने नहीं करनी है, जस्ट आपको ये पता होना चाहिए कि आप देख सकते हो प्रेशर का चेंज और टेम्परेचर का चेंज, इसको कोरिलेट किया गया है कि टेम्परेचर का क्या इफेक्ट पड़ेगा on vapour pressure of liquid, ठीक है। तो ये आपने करना है, इस पे बेस्ड न्यूमेरिकल आता है, मैंने आपको बताया था। देन आपका आता है रॉयल्स लॉ। रॉयल्स लॉ का हमने रिलेशन करना है। रॉयल्स लॉ आपको अगर ध्यान हो क्या था, पार्शियल प्रेशर ये आप देख सकते हो is equal to molar fraction लिया हुआ है मल्टीप्लाइड बाय पार्शियल प्रेशर उसी चीज का प्योर सॉल्वेंट में, ठीक है, प्योर स्टेट में कहने का मतलब। तो हम क्या कह सकते हैं, ये आप अगर ग्राफ याद हो किसी को, ग्राफ याद करना जरूरी है। ये स्टेट थी जब यहाँ पे x A equal to one है और यहाँ पे एक्स बी जीरो है। ये आपने एक साइड मोल फ्रैक्शन लिया है, एक साइड वेपर प्रेशर लिया है। मतलब जैसे जैसे आपका मोल फ्रैक्शन एक्स ए की यहाँ पे घटती जा रही है और एक्स बी की बढ़ती जा रही है, इन दोनों का यूज करते हुए आपने ग्राफ बनाया है। और आपको पता है मोल फ्रैक्शन में सॉल्यूट सॉल्वेंट दोनों का सम क्या होता है, यूनिटी, उसका यूज करते हुए हमने एक ग्राफ बनाया है, ठीक है। एक टाइम हमने प्योर ए लिया है, एक टाइम हमने प्योर बी लिया है, उसको कंसीडर करते हुए ग्राफ क्रिएट किया गया है। तो रॉयल्स लॉ और हेनरीज लॉ सिमिलर जैसे हैं, थोड़े से थोड़ा बहुत फर्क है, वो भी आगे चल के देखते हैं कि क्या उनमें फर्क था, ठीक। अब इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या है रॉयल्स लॉ के, कि एक तो ये तब एप्लीकेबल है जब दोनों कंपोनेंट्स वोलेटाइल होने चाहिए, तो ये मेन क्राइटेरिया है। अगर वोलेटाइल नहीं है तो एप्लीकेबल नहीं होगा, ठीक है जी। और जो इट इज नॉट एप्लीकेबल, कब एप्लीकेबल नहीं होगा, जब वो लिक्विड्स अगर आर नॉट कंप्लीटली मिसिबल, अगर आपस में घुलते नहीं है तब ये नहीं चलेगा, ठीक है, लॉ एप्लीकेबल नहीं होगा तब। तो जो ज़्यादा वोलेटाइल कंपोनेंट है, जाहिर सी बात है ज़्यादा वेपर बनाएगा और उसका ज़्यादा ही वेपर प्रेशर होगा। तो उसके बाद जो आपके पेयर्स हैं वो आपको याद करने, एग्जांपल्स मैंने कहा था याद कर लीजिएगा। देन जैसे आपने नॉर्मल सॉल्यूशन फेज में निकाला, ऐसे ही वेपर फेज में भी निकलता है रिलेशन फॉर रॉयल्स लॉ, ठीक, जिसमें कि हमने क्या कहा था, पार्शियल प्रेशर है आपका किसी कंपोनेंट का इज इक्वल टू ये मोल फ्रैक्शन है उसी कंपोनेंट की लेकिन वेपर फेज में। एक होता है सॉल्यूशन फेज कि सॉल्यूशन में उसके कितना, उसका कितना अमाउंट है, एक होता है उसके कितने वेपर्स बन गए, मल्टीप्लाइड बाय पी टोटल, यानी टोटल आपका प्रेशर जो है वो कितना है सारी गैसेस का मिला के, ठीक है जी। ये हमने किया। एंड देन आफ्टर दैट अगर आपको ध्यान हो, एक्सप्रेशन तो हम करेंगे, बट ये effect of adding non volatile solute on vapour pressure of a liquid solvent, जिसपे बेस हमारी आगे कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है। क्या किया था हमने इसमें, आप देखो एक एक जगह तो हमने प्योर सॉल्वेंट लिया है, दूसरी साइड हमने सॉल्यूशन लिया है। तो एक्चुअल में अगर कोई नॉन नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट आ जाए तो जाहिर सी बात है वो तो वेपर बनाएगा नहीं, है ना, क्योंकि नॉन वोलेटाइल है। तो आपका क्या होता है, उस केस में वेपर्स कम बनेंगे, तो यानी वेपर प्रेशर भी रिड्यूस हो जाएगा। इसी को कहते हैं relative lowering of vapour pressure. तो अगर नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट किसी सॉल्यूशन में आ जाएगा तो वो बाकी मॉलिक्यूल्स के साथ भी हिंड्रेंस कॉज करेगा और ये टेंडेंसी क्रिएट करेगा कि कम से कम वेपर बने। तो अगर कम से कम वेपर बनेंगे तो जाहिर सी बात है वेपर प्रेशर भी रिड्यूस हो जाएगा, ठीक है जी।
उसके बाद ये रिलेशन किया था आपने, वेपर प्रेशर ऑफ सॉल्वेंट, किसी सॉल्वेंट का इन सॉल्यूशन में is equal to mole fraction उस सॉल्वेंट का multiplied by vapour pressure of pure solvent. यही रिलेशन था ना जो अभी आपने किया है। इसको थोड़ा सा मॉडिफाई किया गया है कि अगर आपका सॉल्यूट नॉन वोलेटाइल है तो सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर मतलब सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर, जाहिर सी बात है क्योंकि सॉल्यूट तो वोलेटाइल था ही नहीं, तो इस वजह से इसके लिए आपने ये डिराइव करके देखो, हमने ग्राफ लिया था पूरा डिराइव करके एक नया रिलेशन निकला है जो कि आपको याद करना है and that is very important. वो है ये P naught minus P S divide by P naught is equal to N two divide by N one plus N two. ये पूरी डेरिवेशन मैंने बहुत अच्छे से डिटेल में कराई है, ये आपने याद रखना है because it is one of the colligative property जो आगे हम पढ़ेंगे अभी और डिटेल में पढ़नी है। तो P naught minus P S मतलब कि वेपर प्रेशर आपका जो रिड्यूस हो रहा है, लोअरिंग ऑफ वेपर प्रेशर। जब आप इसको पी नॉट से डिवाइड कर देते हो तो यानी आप इसकी रिलेटिव वैल्यू ले रहे हो, तो relative lowering of vapour pressure. उसके बाद ये इस साइड वाला जो पार्ट है ये तो आपको पता ही है, मोल फ्रैक्शन है किसका, टू यानी कि सॉल्यूट का। तो ये हो गया जी आपका रॉयल्स लॉ, हेनरी लॉ। उसके बाद अगर आपने कंपैरिजन किया हो, ये देखो रॉयल्स लॉ के अकॉर्डिंग क्या था, P is equal to X A into P naught A, और ऐसा ही सेम रिलेशन आपका उसके लिए भी था, P is equal to X A into Henry constant. तो पी नॉट ए और के एच यानी कि इन दोनों का सिर्फ फर्क है, कांस्टेंट का फर्क है, बाकी ऑलमोस्ट सेम है, ठीक। उसके बाद हमने बहुत सारे न्यूमेरिकल्स किए, न्यूमेरिकल्स करते गए करते गए और हमने फिर किया ideal and non ideal solution. तो आइडियल और नॉन आइडियल सॉल्यूशन क्या है, बड़ी सिंपल सी चीज़ है, जहाँ पे कोई चेंज इन वॉल्यूम नहीं हो, कोई दो चीज़ों को जब आपने एक ऐसा सॉल्यूशन जिसमें आपके जितने भी कंपोनेंट्स हैं पहली बात वो रॉयल्स लॉ फॉलो करे under all conditions of temperature and concentration. And जब भी आप कभी मिक्सिंग करो, आइडियल सॉल्यूशन क्या होता है कि अगर मिक्सिंग uh, कर रहे हो तो चेंज इन वॉल्यूम नहीं आना चाहिए, there will be no change in volume on mixing the two components, ठीक है, ना चेंज इन वॉल्यूम आए ना चेंज इन एंथैल्पी आए। तो डेल्टा एच मिक्सिंग जीरो होगा, डेल्टा वी मिक्सिंग जीरो होगा, ये इसका मेन क्राइटेरिया आप कह सकते हो, ठीक। अब उसके बाद मॉलिक्यूलर लेवल पे अगर हम बात करें ए और बी का, कि अगर जो आपने सॉल्यूशन बनाया है उसमें इंटरमॉलिक्यूलर इंटरेक्शंस बिटवीन कंपोनेंट्स यानी ए और बी की जो इंटरेक्शंस होंगी वो ऑलमोस्ट सेम मैग्नीट्यूड की होंगी जितनी कि इंडिविजुअल कंपोनेंट में आपस में, ठीक है। इंडिविजुअल कंपोनेंट में अगर आपस में आपकी जितनी फोर्सेस होंगी एग्जिस्ट कर रही होंगी वही सेम मैग्नीट्यूड आपका ए बी के बीच में भी होगा, ठीक है। फिर है आपका नॉन आइडल सॉल्यूशन। जैसे कि एक्चुअल हमें रियलिटी पता है कि प्रैक्टिकली कोई आइडल सॉल्यूशन एग्जिस्ट नहीं करता, तो नॉन आइडल का क्या हो जाएगी condition, delta V mixing not equal to zero, delta H mixing not equal to zero, बिल्कुल यानी कि अपोजिट किसका, आइडियल का। उसके बाद हमने क्या पढ़ा था, देखो डिटेल में हमने पढ़ा था नॉन आइडल सॉल्यूशन जिनकी की पॉजिटिव डेविएशन हो और जिनकी की नेगेटिव डेविएशन हो, ठीक है। तो उनके दोनों की ग्राफ हैं, ये ग्राफ आपको अच्छे से आने चाहिए। और हमने एक डिफरेंस किया था जिसको मैं सम अप करके लास्ट में पढ़ दे रही हूँ, क्योंकि हमने ऑब्वियसली बात है क्विक रिवीजन करनी है तो जल्दबाजी में करेंगे हम, मतलब थोड़ा क्विकली करेंगे।
जल्दबाजी का मतलब है कि क्विकली करेंगे, ठीक है जी। तो आइडल सॉल्यूशन और नॉन आइडल का पहले हम डिफरेंस करते हैं, जिनमें कि आइडल मतलब जिनमें कंपोनेंट्स सिमिलर ही हैं एज दो इन प्योर कंपोनेंट्स, और इनके में इंटरेक्शन जो है वो डिफरेंट होंगी। मैंने अभी बताया ना, फोर्सेज आपकी दो अलग अलग कंपोनेंट्स के बीच में, यहाँ पे सेम मैग्नीट्यूड की है, नॉन आइडियल में सेम मैग्नीट्यूड की नहीं है। फिर डेल्टा एच और delta V equal to zero, non ideal में non equal to zero. Raoult's law ये ओबे करेगा, ये ओबे नहीं करेगा। एक और चीज़, एजियोट्रॉप बनाते हैं, अम, क्या बोलते हैं, आइडल सॉल्यूशन, लेकिन नॉन आइडियल, सॉरी, एजियोट्रॉप्स जो हैं आइडियल सॉल्यूशन नहीं बनाते, और जो नॉन आइडियल वाले हैं वो एजियोट्रॉप्स बनाते हैं। एजियोट्रॉप क्या है अभी आपको अभी पता लग जाएगा। उसके अलावा जो आपने सॉल्यूशंस किए हैं with positive and negative deviation वो भी जान लीजिए। इंटरेक्शंस बिटवीन कंपोनेंट्स जो है they are less than pure component, मतलब प्योर कंपोनेंट में है वो ज़्यादा आपस में उनकी इंटरेक्शंस अट्रैक्टिव फोर्सेस ज़्यादा हैं जो प्योर है, ठीक है, यानी ए टू बी टू में ज़्यादा होगा in comparison to A B, और इसका उल्टा इस साइड होगा। फिर जाहिर सी बात है पॉजिटिव डेविएशन तो delta H mixing, delta V mixing सब यहाँ पॉजिटिव आएगा, यहाँ क्या आएगा नेगेटिव। पार्शियल प्रेशर यहाँ पे किसी एक सिंगल कंपोनेंट का ज़्यादा आएगा, ठीक है, ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे कम आएगा। ये बनाता है पॉजिटिव डेविएशन वाले मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप, ये बनाता है मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप, ठीक है। अब बारी आई कि एजियोट्रॉप है क्या। एजियोट्रॉप एक्चुअली बेसिकली आप कह सकते हो कि मिक्सचर है, कांस्टेंट बॉइलिंग मिक्सचर। मतलब देखो कोई दो कंपोनेंट्स अगर मिक्स करेंगे तो जाहिर सी बात है हमें ये लगेगा कि उनकी बॉइलिंग जो पॉइंट है वो अलग-अलग आना चाहिए, लेकिन ये ऐसा मिक्सचर है कि इसका प्योर लिक्विड की तरह बिहेव करता है एंड उसकी एक डेफिनेट कॉम्पोजिशन है, बॉयल भी एक पर्टिकुलर टाइम पे होगा, ठीक है जी। तो ये है आपका एजियोट्रॉप। एजियोट्रॉप का कॉन्सेप्ट हमने बड़े डिटेल में पढ़ा है, जिसका एग्जाम्पल आपको एक याद रखना है, रेक्टिफाइड स्पिरिट बहुत पूछा जाता है, मिक्सचर कंटेनिंग 95.4% अल्कोहल और 4 टू 6% वाटर। तो ये था आपका रेक्टिफाइड स्पिरिट एग्जाम्पल। उसके बाद जो हमारे इस चैप्टर का इंपॉर्टेंट पार्ट आया that is colligative property. क्या होती हैं कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज? कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज वो प्रॉपर्टीज हैं आइडल सॉल्यूशंस की हैं पहली बात तो, जो कि डिपेंड करती हैं नंबर ऑफ पार्टिकल्स पे, किसके, सॉल्यूट के, लेकिन नेचर ऑफ सॉल्यूट पे डिपेंड नहीं करेंगी। तो आपने हर कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी में प्रूव करना है कि ये कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है। कैसे प्रूव करोगे आप कि नंबर ऑफ पार्टिकल्स पे अगर वो डिपेंड कर रहा है then it is colligative property, otherwise not. तो शुरुआत करते हैं। चार कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी थी, जिसमें पहली थी relative lowering of vapour pressure, फिर osmotic pressure, then elevation of boiling point, depression of freezing point. Relative lowering of vapour pressure हम अभी अभी पढ़ के हटे हैं, रिवाइज करके हटे हैं, ठीक है, जिसका रिलेशन आपने ये ऑलरेडी किया ही हुआ था, ये वाला याद है। इसमें उसके बाद हमने वैल्यूज अगर पुट कर दी हैं, अगर आपको मास कैलकुलेट करना है तो, तो आप सारी वैल्यूज को जब आप पुट करोगे तो जो फाइनल रिलेशन आपका निकलेगा, एक तो ये निकलेगा, या फिर अगर आपको डाइल्यूट सॉल्यूशन के लिए निकालना है तो ये निकलेगा। इसमें किया कुछ नहीं हमने, सब वैल्यूज की जितने आपके जो मोल फ्रैक्शन थे, मोल फ्रैक्शन की जगह हमने क्या लिख दिया है, मासेज इन्वॉल्व कर दिए हैं। मोल्स आपको पता है given mass divide by molar mass होता है, तो आपने उसी फॉर्मूला का यूज करके ये फॉर्मूला डिराइव किया है, ठीक है जी। उसके बाद हमने इसके किए थे डिटेल में न्यूमेरिकल्स, ठीक है। बाकी मैंने कहा था मेथड आपको पता होना चाहिए कि कौन सा मेथड यूज होता है for measuring that colligative property. तो रिलेटिव लोअरिंग के लिए आपका ऑस्वाल्ड वॉकर डायनेमिक मेथड है या ट्रांसपिरेशन मेथड है।
फिर न्यूमेरिकल्स किया, देन आपका अगला टॉपिक आया था ऑस्मोसिस और डिफ्यूजन का। डिफ्यूजन क्या है कि आपके कोई भी जो सपोज करो मिक्सिंग हो रही है पार्टिकल्स की, तो पार्टिकल्स किसी के भी हो सकते हैं, सॉल्यूट के भी, सॉल्वेंट की, वो ओवरऑल घुल मिल के पूरा होमोजेनियस मिक्सचर बनाएंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं ये कि सपोज करो आपने सॉल्यूट और सॉल्वेंट अलग अलग यहाँ नजर आ रहे हैं कॉपर सल्फेट के, कुछ टाइम बाद ये पूरा सॉल्यूशन ब्लू कलर का नजर आएगा। कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन जब आप पानी में घुल गया तो पूरा ही एक जैसा ब्लू कलर, ये हो गया डिफ्यूजन, ठीक है। ऑस्मोसिस में थोड़ा सा फर्क है। ऑस्मोसिस में क्या होता है, सॉल्वेंट पार्टिकल्स मूव करते हैं कहाँ से, जहां से कि वो अपनी फ्रॉम इट्स हायर कंसंट्रेशन, जहां उनकी कंसंट्रेशन ज्यादा है, कहाँ तक जाएंगे, जहां कंसंट्रेशन कम है। जाहिर सी बात है जिसके पास ज्यादा है वहां से जाएगा ना पार्टिकल्स, तो सॉल्वेंट पार्टिकल्स जहां पे ज्यादा है वहां से जाएंगे लोअर कंसंट्रेशन वाली जगह में with the use of semi permeable membrane. तो ये आप देख सकते हो बीच में एक यहाँ पे सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन है, कंसंट्रेटेड कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन एक साइड आ गया, वाटर और डाइल्यूट कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन एक साइड आ गया, ठीक है। तो ऑस्मोसिस बेसिकली क्या हो गया, सॉल्वेंट पार्टिकल्स के का मूवमेंट। तो इसका जो अगर आपको डे टू डे लाइफ का एग्जांपल याद करना है या कोरिलेट करना है तो एग, एग लिया हमने विदाउट शेल, एक हमने रखा है वो एग विदाउट शेल पानी में और एक हमने लिखा है सोडियम क्लोराइड के सॉल्यूशन में। तो यहाँ पे बाहर पानी ज्यादा है, है ना, बाहर पानी है मतलब सॉल्वेंट पार्टिकल्स ज्यादा है, तो पानी कहाँ जाएगा, पानी जाहिर सी बात है अंदर जाएगा। मैंने बताया सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स मूव करते हैं फ्रॉम इट्स हायर कंसंट्रेशन, अपनी हायर कंसंट्रेशन से कहाँ पे, जहां सॉल्वेंट पार्टिकल्स कम होंगे। तो यहाँ सॉल्वेंट क्या है, पानी, तो जहां पानी ज्यादा था यानी कि बाहर, वहां से कहाँ जाएगा, अंदर। स्वेलिंग हो जाएगी एग की। इसका अपोजिट बिल्कुल यहाँ होगा क्योंकि बाहर आपका NaCl सॉल्यूशन है, कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन है, मतलब पानी का जो कंटेंट है या सॉल्वेंट पार्टिकल्स हैं वो कम है, तो ये क्या हो जाएगा, ये श्रिंक हो जाएगा। तो ये एक डे टू डे लाइफ का एग्जाम्पल है। हमने ऑस्मोसिस में मैंने आपको बताया था, काफी सारे एग्जाम्पल्स किए थे डे टू डे लाइफ के। एक्सोस्मोसिस नाम से पता लग रहा है, एक्सोऑस्मोसिस जब सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स बाहर आ रहे हैं, एंडोऑस्मोसिस जब सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स अंदर जा रहे हैं। ऑस्मोसिस डिफ्यूजन में हमने डिफरेंस किया था फिर कि इसमें सेमी परमेबल मेम्ब्रेन यूज होती है, इसमें नहीं यूज होती। इसमें आपको पता है सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स खाली मूव करते हैं, इसमें सॉल्यूट सॉल्वेंट दोनों मूव करते हैं। तो ये हमने इसका डिफरेंस किया था ऑस्मोसिस और डिफ्यूजन का, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। फिर मैंने कहा था जो हमारे घर, घरों में आरओ यूज होता है, ठीक है, तो वहां पे हम एक कॉन्सेप्ट का यूज करते हैं कि ऑस्मोटिक प्रेशर हम अपनी तरफ से लगा सकते हैं। तो ये रिवर्स किया जा सकता है, जिसके बेसिस पे आपका यानी ऑस्मोसिस को हम रिवर्स कर सकते हैं लेकिन डिफ्यूजन को नहीं कर सकते, ठीक है। फिर सेमी परमेबल मेम्ब्रेन हमने किया, क्या है क्या नहीं। ऑस्मोटिक प्रेशर की हमने उसके लिए एक ये आप देख सकते हो डायग्राम हमने स्टडी किया था कि यहाँ पे शुगर सॉल्यूशन से आप इसका लेवल कुछ टाइम बाद इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। तो ऑस्मोटिक प्रेशर हमने क्या कहा था कि ये वो प्रेशर है, मिनिमम एक्सेस प्रेशर जो कि हम अप्लाई कर सकते हैं सॉल्यूशन पे, सो that कि आपके सॉल्वेंट पार्टिकल्स एंट्री ना करें। अगर उस प्रेशर से थोड़ा ज्यादा लगा दिया तब क्या होगा, सॉल्वेंट पार्टिकल्स उल्टी डायरेक्शन में चलने लगेंगे, जिसका कि जो कि कॉन्सेप्ट है किसका, रिवर्स ऑस्मोसिस का, है ना। If a pressure higher than osmotic pressure is applied on the solution, तब क्या होगा, solvent will flow from solution to the pure solvent. वैसे कहां से कहां मूव करता है, जहाँ पे सॉल्वेंट पार्टिकल्स ज़्यादा हैं वहाँ से मूव करते हैं from its higher concentration to its lower concentration. लेकिन अगर आप आरओ का कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे तो आपको पता है हमें पानी प्यूरिफाई करना है, है ना, यानी आपको जितनी इंप्योरिटीज हैं वो हटानी है, उसमें से पानी निकाल लेना है, साफ पानी, हमारा पीने लायक पानी। तो वहाँ पे आपको क्या होता है, pressure higher than osmotic pressure अगर आपने अप्लाई कर दिया तो डायरेक्शन उल्टी हो जाएगी किसकी, सॉल्वेंट पार्टिकल्स की मूव करने की, राइट। तो ये आपका फिर इसीलिए यूज होता है डीसैलिनेशन ऑफ सी वाटर में, ये पूरा कॉन्सेप्ट। उसके बाद हमने इसका एक्सप्रेशन याद किया था, pi is equal to C R T, जैसे आपका रिलेटिव लोअरिंग का था ना, ऐसे ही इसका भी है, pi is equal to C R T. ये है ऑस्मोटिक प्रेशर, सी आपका कंसंट्रेशन, आर आपका गैस कांस्टेंट जो आप हमेशा यूज करते हो, टी आपका टेम्परेचर, ठीक है। तो अगर आप कंसंट्रेशन की जगह लिखना चाहो N by V R T, right, C आपका एन बाई वी होता है ना, number of moles divide by volume, तो आपका क्या फॉर्मूला बन जाएगा, pi V is equal to N R T. तो अब आइसोटोनिक सॉल्यूशन मतलब आइसो मतलब सेम, टॉनिक वर्ड यहाँ पे किस चीज के लिए है कि ऑस्मोटिक प्रेशर की बात कर रहे थे तो उसके लिए है कि वो सॉल्यूशंस जिनका सेम ऑस्मोटिक प्रेशर है, those are called isotonic solutions, ठीक है। और बायोलॉजिकल इंपॉर्टेंस में हमने जैसे आपने वो एग वाली शेल की बात की ना, ऐसे ही प्लांट्स एंड एनिमल्स में जो ग्रोथ होती है जहाँ पे पानी का ट्रांसफर हो रहा है वो हो गया। किशमिश अगर आप रखो या कोई सेल है जो पानी में रखा जाएगा या किसी कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन में, तो ठीक है, हीमोलिसिस और क्रिनेशन मतलब कि स्वेलिंग होगी तो भी आपका सेल स्वेल करके बर्स्ट कर जाएगा, हीमोलिसिस श्रिंक करेगा तो भी उसकी डेथ हो जाएगी, प्लाज्मोलिसिस क्रिनेशन, क्रिनेशन, ठीक है। तो यानी कि ये बेसिकली इसीलिए कहा जाता है सेल के लिए आपको एक प्रॉपर पीएच चाहिए कि सेल आपका लाइव रहे, सेल मतलब बॉडी का सेल पूरे जितने हैं वो लाइव रहे, उसके लिए एक प्रॉपर पीएच टेम्परेचर सारी चीज़ चाहिए होती है। तो ये हमने पढ़ा था। उसके बाद जो घरों में हम अचार खाते हैं, ठीक है, आरबीसीज या जो आपके चने हम भिगोते हैं उग जाते हैं, तो उसके अलावा जो प्लांट्स में या ट्रीज में पानी मूव करता है हर एक टिश्यू तक जाता है, या रूट से पानी आपका पेड़ पौधों में आता है, ये सारे आपके एग्जाम्पल हैं किसके, ऑस्मोसिस के एप्लीकेशन कह लो या एग्जाम्पल हैं डे टू डे लाइफ के, ठीक है। उसके बाद कॉन्सेप्ट आया था आइसोटोनिक, हाइपोटोनिक, हाइपरटोनिक, कि आपका सॉल्ट कंसंट्रेशन जो ब्लड में होती है वो कितनी है, 0.9% एक्वस सॉल्यूशन ऑफ NaCl। तब अगर तो इतना ही है तब तो हाइपोटोनिक है, सॉरी आइसोटोनिक है, कोई स्वेलिंग नहीं होगी, कोई आपका प्लाज्मोलिसिस नहीं होगा। लेकिन अगर आपकी कंसंट्रेशन इससे ज़्यादा या कम होगी तो दो टाइप के सॉल्यूशंस बन जाते थे, हाइपोटोनिक, हाइपरटोनिक। एक में आपका सेल स्वेल करके बर्स्ट कर जाएगा, फूल के बर्स्ट कर जाएगा क्योंकि पानी अंदर जाता जाएगा, और एक में आपका क्या होगा, श्रिंक कर जाएगा, श्रिंक करके खत्म हो जाएगा। तो ये तीनों चीज़ हमने की जहाँ पे आपका ऑस्मोटिक प्रेशर या तो बराबर है या कम है या ज़्यादा है, ठीक है जी। फिर डेली फिनोमेना में जो अचार बनता है घरों में, चटपटा अचार, ठीक है, वहाँ पे भी आपका ऑस्मोसिस का कॉन्सेप्ट इंक्लूड होता है। देन फूल अगर आपके सूख जाते हैं, पानी में डाल दो तो दोबारा से खिल जाते हैं। सब्जी वाले को आपने देखा होगा पानी मारता रहता है सब्जी के ऊपर। तो यहाँ सारा मतलब इतनी सारी आ, मैंने कहना चाहिए कि एग्जाम्पल्स हैं इतने सारे जो कि ऑस्मोसिस को डिफाइन करते हैं। फिर हमने ये हर कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी में मैंने आपको क्या कहा था, रिलेशन पता होना चाहिए, कॉन्सेप्ट तो पता ही होगा, relation, determination of molecular mass, उसका फॉर्मूला ये आपने डिराइव किया हुआ है। कैसे डिराइव किया है, एन को हटा के, है ना, नंबर ऑफ मोल्स को हटा के ये फॉर्मूला। और कैसे प्रूव करोगे, कोई भी फॉर्मूला जो भी आपकी कॉलिगेटिव आप पढ़ रहे हो वो हर किसी को देख के पता लग जाता है फॉर्मूले में कि it depends on number of particles, that's why colligative property है, ठीक है जी। फिर हमने उसके न्यूमेरिकल किए and then elevation in boiling point, तीसरी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी, ठीक है, जिसको मैंने कहा था एबिलियोस्कोपी। एबिलियोस्कोपी मतलब बॉइलिंग पॉइंट किसी लिक्विड का क्या होता है, एक ऐसा टेम्परेचर है जब वेपर प्रेशर ऑफ लिक्विड बन इक्वल होता है किसके, एटमॉस्फेरिक प्रेशर के। तो इसके लिए भी हमने ऐसा ही डिटेल में पढ़ा कि बॉइलिंग पॉइंट आपका नॉर्मल सी बात है, जब वेपर प्रेशर आपका चेंज होगा, relative lowering of vapour pressure पढ़ा ना आपने, रिलेटिव यानी कि वेपर प्रेशर कम हुआ तो यानी जाहिर सी बात है बॉइलिंग पॉइंट आपका और ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो ये दोनों आपका जो कॉन्सेप्ट है कनेक्टेड हैं। इसके लिए भी हमने क्या किया था, एक रिलेशन, रिलेशन क्या था बड़ा छोटा सा, delta T B equal to K B into M. K B आपका कांस्टेंट है जिसको आप कहते हो मोलल एलिवेशन कांस्टेंट या एबिलियोस्कोपिक कांस्टेंट, और एम आपका क्या है, मोलैलिटी। ये मोलैलिटी है, मोलैरिटी नहीं है, दोनों में फर्क है। यूनिट आपको पता होनी चाहिए हर किसी की। डेरिवेशन जो है वो मैंने बहुत डिटेल में पढ़ाई थी, एंड फाइनल रिलेशन में उसके बाद एक चीज मैंने और बताया था, डिटर्मिनेशन ऑफ मास, है ना। तो delta T B equal to, sorry equal to K B into M था ना, तो एम को अगर आप ओपन अप करके लिख दोगे मोलैलिटी तो वो यहाँ से ये रिलेशन आ जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद एक और आपका रिलेशन था calculation of molal elevation constant, यानी के बी अगर निकालना है कहाँ से, एंथैल्पी ऑफ वेपराइजेशन से। एंथैल्पी ऑफ वेपराइजेशन और ये लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन, इन दोनों कॉन्सेप्ट का यूज करके निकाला हुआ है। लेटेंट हीट आपकी है पर ग्राम के लिए, एंथैल्पी वाला आपका है पर मोल के लिए। तो ये रिलेशन भी बहुत यूज होता है न्यूमेरिकल्स के लिए, ठीक। एंड इसी तरह से उसके बाद आपकी अगली जो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी थी वो थी depression of freezing point, cryoscopy, कि आपका फ्रीजिंग पॉइंट अगर इस तरह कोई आप सॉल्यूट सॉल्वेंट का मिक्सचर लेते हो वो क्या होता है, घट जाता है, ठीक है ना। कि फ्रीजिंग पॉइंट यानी आपका कहने का मतलब है सॉल्यूशन का हमेशा कम होगा in comparison to pure solvent, boiling point ज्यादा होगा, फ्रीजिंग पॉइंट कम होगा, ठीक है जी। तो उसके लिए भी हमने एक रिलेशन किया। रिलेशन क्या था, जैसे वहां डेल्टा टीबी था, ऐसा यहाँ delta T F is equal to K F into M, same वैसे ही आ गया। सेम वैसे ही यहाँ पे ये रिलेशन आ जाएगा, बस यहाँ फर्क क्या हो गया, वहां वेपराइजेशन था, यहाँ फ्यूजन आ जाएगा, सॉलिड टू लिक्विड, राइट। तो ये आपकी जो कहना चाहिए बिल्कुल पैरेलल फॉर्मूला है, ऐसा ही पैरेलल फॉर्मूला ये आया, determination of molecular mass of solute. चाहे आप एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट कर रहे हो, चाहे आप डिप्रेशन इन फ्यूजिंग पॉइंट कर रहे हो, दोनों में ऑलमोस्ट सिमिलरिटी है ही कहना चाहिए। फिर एंटी फ्रीज, कि पहाड़ों वाले इलाकों में आपकी गाड़ियां में जो रेडिएटर में जो पानी होता है एंड ऑल, वो जमता क्यों नहीं, उसमें एंटी फ्रीज डलता है, इथाइलिन ग्लाइकॉल। तो ये आपका डे टू डे लाइफ का एक इसका एक एग्जाम्पल हो गया, ठीक है। एंड जो पहाड़ों में बर्फ जमती है वो जमती क्यों नहीं है, ठीक। फिर हमने उसके बहुत सारे न्यूमेरिकल्स किए थे एंड then हमारा आया था कॉन्सेप्ट एबनॉर्मल मोलर मास, है ना, कि जब तक आपका आइडियल सॉल्यूशन है, डिसोशिएट एसोसिएट नहीं हो रहा तब तक तो ठीक है, सेम आपकी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी अप्लाई हो रही है, लेकिन अगर वो टूट जाए या एसोसिएट हो जाए, डाइमराइज हो जाए, ठीक है, दोनों में से कुछ भी हो जाए, तो आपके मॉलिक्यूलर मास एक्चुअल से डिफरेंट आएंगे, जिसे हम क्या कहते हैं, एबनॉर्मल मोलर मास, ठीक है जी। एंड उसके अलावा हमने क्या किया था, एक फैक्टर पढ़ा था वैंट हॉफ फैक्टर। तो अगर कभी भी कोई सॉल्यूशन, पहले तो कंडीशंस पढ़ लो कि आपके एबनॉर्मल मोलर मासेस कब कब आएंगे, जब सॉल्यूशन आपका नॉन आइडियल है, डाइल्यूट नहीं है तब, या एसोसिएशन हो गई या डिसोसिएशन हो गई, इन तीन केसेस में आएगी। तो इन तीन केसेस में आपका एक फैक्टर इंक्लूड होगा, क्या है वो, वैंट हॉफ फैक्टर। कैसे पता लगता है ये, देखो एक्सपेरिमेंटल वैल्यू कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी की, मतलब एक्सपेरिमेंट जब आपने किया तो कितनी आई, और एक्चुअल में जो आपको लगता था किताबी ज्ञान से कि आपने कैलकुलेट कर रखा था कि अगर वो आइडियली बिहेव करेगा तो कितना होना चाहिए था, ठीक है वो। और कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी, इसके लिए आप एक और टर्म यूज करते हो एक्सपेरिमेंटल वैल्यू के लिए, ऑब्जर्व्ड वैल्यू कि आपने एक्चुअल में कितना ऑब्जर्व किया, देखा क्या आपने, क्या दिखाई दिया आपको, डिवाइड में नॉर्मल वैल्यू जितनी नॉर्मल होनी चाहिए थी, ठीक है। तो आपको पता है कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी मॉलिक्यूलर मास है ना, ये आपस में एक दूसरे के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, उसके हिसाब से आई फैक्टर भी आपका चेंज हो जाएगा। देखो नॉर्मल और कैलकुलेटेड वैल्यू मॉलिक्यूलर मास की ऊपर आ गए न्यूमरेटर में, एंड डिनोमिनेटर में क्या आ जाएगा, एबनॉर्मल ऑब्जर्व्ड, जो आपका ऑब्जर्व्ड मास है या आपकी एक्सपेरिमेंटल वैल्यू जिसे आप कहते हैं, ठीक है। तो ये आपका आई फैक्टर कैलकुलेट हो जाएगा। अब शॉर्ट में देखो, एसोसिएशन जब होगा तब क्या होगा, I less than one, right, and dissociation में आई ग्रेटर देन वन। आपको पता है ना एसोसिएशन में क्या होगा, आपके जो पार्टिकल्स हैं वो कम हो जा रहे हैं इसलिए आई भी लेस देन वन, डिसोसिएशन में पार्टिकल्स ज्यादा हो जा रहे हैं इसलिए आई ग्रेटर देन वन। चारों फॉर्मूले में आपको थोड़े थोड़े चेंजेस करने हैं, सब जगह आई से मल्टीप्लाई कर देना है, दैट्स इट, और कुछ नहीं करना। और आई फैक्टर आपको खुद से कैलकुलेट करना आना चाहिए। फिर आपको निकालना होगा calculation of degree of dissociation और एसोसिएशन, ध्यान है, उससे हमने ये फॉर्मूला डिराइव किया था। अल्फा क्या होता है, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन। तो एसोसिएशन और डिसोसिएशन दोनों के लिए हमने फॉर्मूलेज कैलकुलेट किए, ये आना चाहिए, ये आपका एसोसिएशन के केस में था I minus one divide by N minus one, ठीक है। इसको मैंने पूरा निकालने का तरीका भी सिखाया था, अगर भूल जाएं आप तो वो आप अप्लाई कर सकते हैं। ऐसे ही सेम जैसे डिसोसिएशन में आपने किया, ऐसे ही सेम आपका एसोसिएशन में आया, ठीक है। तो तरीका सेम है वही कि आपने रिएक्शन लिखी, टोटल नंबर ऑफ मोल्स आपने एक्चुअली निकालने हैं, तो इनिशियल कितने थे, फिर एट इक्विलिब्रियम कितने हुए, वो सारा टोटल करके टोटल नंबर ऑफ मोल्स, तो आई फैक्टर यही होता है। एक्चुअल में होना क्या चाहिए था, एक हम ऐसा मान के चल रहे थे, एक्चुअल में कितने आए वो हमने न्यूमरेटर में लिया है। तो इसी तरह से एसोसिएशन और डिसोसिएशन दोनों के केस में आपने आई की वैल्यू निकाली विद रिस्पेक्ट टू अल्फा, यानी कि डिग्री ऑफ डिसोसिएशन और एसोसिएशन जो भी आपका है, एंड उसके हिसाब से आपने कैलकुलेट किया, ठीक है। तो ये हमने सारा किया वैंट हॉफ फैक्टर। उसके बाद आपको ध्यान होगा हमने सारे क्या किए, उसके बहुत सारे न्यूमेरिकल्स किए, एंड न्यूमेरिकल्स करते करते हमारा सिलेबस, हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया, ठीक है। So this was all for very, मतलब उसको कहना चाहिए ब्रीफ में मैंने क्विकली रिवाइज करवाया आपको सॉल्यूशन, कि हमने पहले बेसिक्स पढ़ा, फिर कॉन्सेंट्रेशन कैसे एक्सप्रेस करते हैं वो किया, एंड, uh, उसके बाद हमने, um, वो किया था कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज सारी डिटेल में की हैं, आइडल नॉन आइडल सॉल्यूशन किया है, आइडल नॉन आइडल में दो केसेस आपके थे, पॉजिटिव नेगेटिव डेविएशन वो किए, हेनरी लॉ, रॉयट लॉ, मतलब काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, तो क्विकली इसको हमने रिवाइज किया है। याद रखना अब एग्जाम टाइम में, अ, फटाफट से रिवीजन के लिए आप ये वीडियो फॉलो कर सकते हैं। एंड, uh, गाइज कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, कितनी इसने आपकी हेल्प की, and I am damn sure exam time में इससे आपको हेल्प मिलेगी। So this was all for today and, uh, upcoming videos में हम इंपॉर्टेंट टॉपिक्स लेके आने वाले हैं for your exam, board exam के लिए भी और जिनके भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स हैं उनके रिगार्डिंग भी, ठीक है। शॉर्ट वीडियोस हुआ करेंगी जिसमें कि आपका पूरा पूरा टॉपिक अलॉन्ग विद न्यूमेरिकल्स या कुछ क्वेश्चंस अगर जहां ज़रूरी हैं वो कवर अप, अ, कराए जाएंगे, तो रेडी रहिए। एंड, uh, मैं तो बहुत एक्साइटेड उन चीज़ों के लिए, आप लोग कितने एक्साइटेड हैं क्या हैं ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। लाइक शेयर ज़रूर करना guys, Instagram handle, Facebook page सब कुछ आपके लिए है, तो so please do follow them also. And, um, community post आप लोग रेगुलर चेक करते रहा कीजिए, क्योंकि कभी भी मैसेज या कुछ कन्वे करना होता है मैं वहाँ पे ज़रूर करती हूँ एंड क्वेश्चंस डालती हूँ स्पेशली आपके लिए। So okay then, bye bye, take care, फिर मिलेंगे। And, uh, yes, keep enrolling the mystery of chemistry with myself Lorika at our own channel Chemophilous Lorika. So bye bye, take care.